Very good evening dear aspirants, welcome to Adda247। This is your mentor Saurabh Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी जबरदस्त चल रही होगी। इसी बात के साथ शुरू करते हैं आज का ये session zero to hero 2.0 batch के थर्ड डे में, मतलब कि आज लेक्चर थ्री है और आज घमासान युद्ध होने वाला है, क्योंकि आज की चर्चा है आइदर और कॉन्सेप्ट पे, जो कि syllogism के सबसे खतरनाक सेगमेंट मानी जाती है, क्योंकि इस पे बहुत सारा वाक युद्ध होता रहता है। भाई साहब किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। I think everything is perfect from my side, I am audible and visible to everyone. और सबसे पहला काम ये करना है, सबसे पहले तो भाई थोड़ा सा मेंडिलो हुआ, सॉरी फॉर दैट, लेकिन स्टार्ट करते हैं यहाँ पे इस बात से कि अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बिकॉज इस तरह के तमाम लगातार मुझसे जुड़े रहने के लिए, बने रहने के लिए आपको ये सब्सक्राइब करना आवश्यक है। तो जो बच्चे नए हैं सब्सक्राइब कर लेना भाई, सब्सक्राइब करना बड़ा जरूरी काम है जो वो करना चाहिए। तो subscription is the most important thing. आप अगर नए हैं तब, पुराने हैं तो सब्सक्राइब मत कीजिएगा, दोबारा सब्सक्राइब करने से वो अनसब्सक्राइब हो जाएगा, ठीक है। चलो थोड़ा सा हड़बड़ी में दिख रहा हूं मैं ऑफकोर्स, क्योंकि हाँ सब ठीक है। Good evening, good evening Madhu, good evening Deepak, Deepika, Mohit, BOB Sharma. अच्छा बीओबी पहले से नाम रख दियो, बहुत बढ़िया यार। <laughs> और सभी को गुड इवनिंग, बहुत सारा प्यार। मूव करते हैं, बात करते हैं आज के इस जबरदस्त डिस्कशन में शामिल होते हैं और सुकून से चर्चा करते हैं। मैं कुछ कमेंट्स पढ़ा, ऑफकोर्स आपके बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स मिल रहे हैं वीडियोस में, और इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और लिटरली आज की डिस्कशन थोड़ी सी अच्छी इसलिए भी होगी क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है और बड़ा इस पे द्वंद रहता है लोगों के मन में, बड़ा कंफ्यूजन रहता है, यार क्या बोलें, किसकी सुने किसकी ना सुने। तो हम कहेंगे किसी की मत सुना, आप चर्चाओं पे रहिए, चर्चा कीजिए, डिस्कशन कीजिए, उसके आधार पे खुद कंक्लूजन निकालिए। कि मैं हमेशा चाहता हूं कि मेरे स्टूडेंट को मैं कुछ थोपूं नहीं, मैं उसको ना कुछ भी ऐसा नहीं करूंगी यार तुमको यही मानना है, नहीं, हम डिस्कस करेंगे, हम खुद कंक्लूजन निकालेंगे कि क्या सत्य है, किस तरीके से हमें कंक्लूजन ड्रॉ करना चाहिए, आइदर और को कैसे कैसे, किस सिचुएशन में हमें आइदर कहना चाहिए, कब नहीं कहना चाहिए, बात इस पे करेंगे प्रॉपरली। आगे बढ़ते हैं। ऑफकोर्स आगे बढ़ने के लिए हमें ऑफकोर्स ये जो हम हर दिन करते हैं वो करेंगे ही, जो कि हमारे पास है मोटिवेशनल वर्ड, और उसमें अंदर लिखा गया है कि सिग्नेचर को ऑटोग्राफ में बदलने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। बहुत सिंपल सुकून वाला वर्ड है, लेकिन बहुत ही कड़वा सच है कि भाई साहब सिग्नेचर को अगर ऑटोग्राफ में बदलना है तो कड़ा मेहनत करना पड़ेगा, ऐसे हवा में होने वाला है नहीं। मगर आप सोचते हो ना कोई रॉकेट साइंस होगा, कोई मतलब कोई शॉर्टकट होगा, तो लिटरली कोई शॉर्टकट होता नहीं है। मेहनत कल भी था, मेहनत आज भी है और मेहनत कल भी होगा, आगे भी। उसमें एक स्मार्टनेस वाला फैक्टर एड ऑन है, बस एक होता है ना भाई, मतलब कि एक्स्ट्रा चीज दे देना भाई साहब मेरे पिज्जा में थोड़ा सा, बस वही वाली बात है, एक्स्ट्रा चीज वाला फैक्टर है यहाँ पे स्मार्टनेस। लेकिन कड़ी मेहनत, जो रॉ मटेरियल्स हैं वो तो चाहिए। रॉ मटेरियल मतलब जो बेस होता है पिज्जा में वो, उनके ऊपर टॉपिंग्स जो होते हैं वो सारी चीजें चाहिए ही चाहिए, बस वो एक्स्ट्रा जो चीज होता है ना, बस वही है आपका स्मार्टनेस, ठीक है ना। लेकिन उससे मतलब दो लोग दौड़ रहे हैं, एक स्मार्ट बंदा है, एक मेहनती बंदा है, तो अगर स्मार्ट बंदा मेहनत कर, करना कम कर देगा ना तो जीतेगा वही जो मेहनत कर रहा है, चाहे स्मार्टनेस उसके बाद थोड़ी कम भी हो। ध्यान रखिए, मेहनत सर्वोपरि है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सो, <clears throat> एक बार से देखते हैं कि सेशन के समरी में क्या क्या है आज। आज हम लोग क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले revision of three magical notes जो हमने कल डिस्कशन किया था, मतलब कि कल के सेशन में हमने क्या डिस्कस किया, मतलब पिछले एपिसोड में हमने क्या देखा, चर्चा सबसे पहले उस पर रहने वाली है। भाई साहब थ्री मैजिकल नोट्स जो थी उसकी डिस्कशन होगी पहले, मतलब रिवीजन हो जाएगी एक बार, और फिर उसके आधार पे उसके आगे बढ़ेंगे हम लोग, बात करेंगे आइदर और कॉन्सेप्ट की, जो कि लिटरली बहुत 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 उम्दा कॉन्सेप्ट है। इस पे हमेशा बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। मैं आज आइदर और कॉन्सेप्ट डिस्कस करूंगा और किस तरीके से डिस्कस करूंगा ये भी आप जरूर देखिएगा। और इसमें भी आइदर और कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते समय syllogism और इनइक्वलिटी का मैं मिलन कराऊंगा, डिस्कस करेंगे syllogism के साथ साथ इनइक्वलिटी के आइदर कॉन्सेप्ट में, या फिर एक बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ इनइक्वलिटी के साथ रिलेट करूंगा मैं आइदर कॉन्सेप्ट ऑफ syllogism को, ताकि आपको बहुत ही क्लियर समझ में आए, है ना। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्या बातें होने वाली हैं, ऑफकोर्स कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं हम लोग। तो ये तीनों काम बहुत आवश्यक है। रिवीजन क्या मेन हमारा आज का मेन मकसद क्या रहा है रहेगा, और उसके बाद हम क्या क्या उस पर आधारित कुछ सवाल करेंगे और कुछ और भी नॉर्मल क्वेश्चन करेंगे। तो ये पूरा पूरा आज का सेशन समरी रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं रिवीजन से। हमने कल तीन मैजिकल वर्ड नहीं, तीन मैजिकल नोट्स की बात करी थी। मैंने कहा था syllogism में अगर किसी भी निष्कर्ष को तुम काटोगे तो कहीं ना कहीं यही तीन नोट याद आएगा। मतलब इस तीन नोट, ये जो तीन नोट मैं लिखवाऊंगा अभी या फिर हमने लिख लिया होगा, इस तीन नोट से आगे कोई वजह हो ही नहीं सकता है किसी भी निष्कर्ष के गलत होने का, ये ध्यान रखिएगा। कुछ कंडीशनल बातें होंगी लेकिन वहां भी वजह कौन सा बन के आएगा, तो ऑफकोर्स यही तीन नोट, तीन में से कोई एक नोट नजर आने वाला है आपको। शुरुआत करते हैं इस नोट के आधार पर। यहां पे पहला नोट कहता है कि भाई जब भी किसी दो एलिमेंट के बीच रिलेशन नहीं होंगे, रट जाना चाहिए, बिल्कुल दिमाग में चिपक जाना चाहिए। दुनिया में कुछ भी सबसे बड़ा अगर कोई होता है ना भाई कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज syllogism में कुछ है तो ये तीन नोट है, ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से इसको इंपॉर्टेंट मानते हुए आपको दिमाग में चिपकाना भी है, है ना। फेविक्विक, फेविस्टिक, फेविकॉल, जो मन करता है उस तरह से फोटो की तरह से चिपका लो, जैसे लोग गाने में फोटो चिपकाते हैं वैसे वाला। So whenever there is no relation between two elements, all type of definite conclusion will be treated wrong and all sort of possible conclusion between the same will be treated as the true conclusion. So this particular line is very much important. किसी बच्चे ने कल कमेंट किया था, वीडियो के बाद वाले कमेंट मैंने पढ़ा था, वहां बच्चे ने कहा सर कभी-कभी हिंदी वाले को भी समझा दिया कीजिए। मैंने कहा देखो हिंदी में पढ़ के दिखाता हूं मैं आपको। जब भी वेन, वेन आरेख के अनुसार किसी भी दो तत्वों के बीच कोई भी संबंध नहीं नजर आएगा तब उस, उस समय क्या होगा, निश्चित निष्कर्षों, निष्कर्षों को गलत माना जाएगा और तमाम जो हमारे पास संभावित निष्कर्ष होंगे उसे सही माना जाएगा। ये हमारे पास हिंदी में लिखा हुआ है। तो बहुत सिंपल सिंपल बात है, मतलब अलगाव है किसी दो एलिमेंट में तो वहां पे हमारे पास संभावनाओं में सारी बातें सही, वास्तविकताओं में सारी बातें गलत। लेकिन मैं कल एक और कमेंट पढ़ा आपके, आप जब वीडियो के नीचे कमेंट करते हो मैं पढ़ता हूं उसे, हो सकता है मैं उस पर रिप्लाई ना करता हूं लेकिन सारा कमेंट पढ़ता हूं। एक और मैं बताता हूं, इसमें किसी बच्चे ने कहा था सर एक बात बताइए, आपने, आप एकदम बहुत बड़े बैल बुद्धि है, मतलब बच्चे ने ऐसा बोला नहीं लेकिन मतलब उसका आत्मा शायद यही कह रहा होगा कि आपने नोट वन के तहत ये बोला कि सर एलिमेंट में जब अलगाव रहेगा, जब किसी कोई रिलेशन नहीं रहेगा तो वहां पे उसके बीच में वास्तविक निष्कर्ष जो है वो गलत हो जाएगा। तो एक बात बताइए, फिर आप इस वाले डायग्राम में, इस वाले वेन डायग्राम में जब आपने सम ए आर बी की चर्चा करी और नो बी आर सी का जब बात किया आपने, तो यहां पर आपने सम A are not C को आपने सही कैसे कर दिया, मतलब इतना बड़ा पाप आपने किया कैसे? ये बच्चे का डाउट था, लास्ट क्लास के वीडियो के नीचे कमेंट में आया हुआ था। मैंने पढ़ा, मैंने कहा ठीक है अभी यहां रिप्लाई नहीं करूंगा मैं, मैं जब क्लास लूंगा अगला वाला तो वहां पे रिप्लाई कर दूंगा। इसका मतलब डिस्कशन जब रिवीजन कराऊंगा तो डिस्कस कर लूंगा। देखो एलिमेंट ए और सी में यहां पे रिलेशन डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, लेकिन एक ही रिलेशन बन रहा है। Of course there is no such positive relation between A and C, but one negative relation we can easily visualise because some part of A is actually in B, some part of A is residing. That means वही शर्मा जी वर्मा जी कॉन्सेप्ट। शर्मा जी की लड़ाई पूरे वर्मा जी से चल रही है, शर्मा जी के यहाँ कुछ गेस्ट आके बैठे हुए, भाई साहब मान लो वर्मा जी लोग हमला किया ना शर्मा जी के घर पे, तो जो गेस्ट आया है वो भी कुटाएगा। वही वाली बात है, जो बी की लड़ाई सी से है लेकिन जो ए पाया गया उसमें वो भी कुटाएगा अगर सी ने हमला किया तो, वही वाली बात है। That means some part of A which is in B is actually restricted to C and that's why this conclusion is true. So ये एक स्पेशल केस है, मैंने कहा भी था आपसे लास्ट क्लास में कि भाई सबसे इंपॉर्टेंट वेन डायग्राम पूरे syllogism का, चाहे कितना भी वनली अ फ्यू आ जाए या फिर वनली आ जाए, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट अगर वेन डायग्राम पूरे syllogism में अगर कोई है तो ये वाला है। ये हमेशा याद रखना, this Venn diagram must be very much clear in your mind when we talk about syllogism. Syllogism का जिक्र हुआ तो ये वेन डायग्राम आपके जहन में आना चाहिए कि भाई साहब इसके, इसके, इससे मिलता, इसके आधार पे जो भी निष्कर्ष निकल के आते होंगे उन तमाम निष्कर्ष में आपको 100% ट्रू रहना पड़ेगा, मतलब श्योर रहना पड़ेगा। ठीक है ना, बात समझ में आ रही है? <clears throat> ठीक है, क्लियर है बात? चलिए, so I hope you got the idea. जिस, जिस बच्चे का कंफ्यूजन होगा प्लीज यहाँ पे कमेंट करके बता देना भाई मेरा कंफ्यूजन दूर हो गया है, ठीक है ना, ताकि मतलब मैं जो मेहनत किया हूं अभी आपको रिवाइज कराने में वो आपको थोड़ा सा लाभदायक आपके लिए हो, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। सो नोट टू की बात करते हैं। नोट टू कहता है कि भाई एक बात बताओ, जिस इंफॉर्मेशन के बारे में स्टेटमेंट ने जिक्र नहीं किया हो उसके बारे में वास्तविकता में हम कुछ एक्सेप्ट कर सकते हैं क्या? तो हम कहेंगे नहीं कर सकते भाई। इसलिए नोट टू ने यही बात कहा है आपसे, कहा है कि whenever we will be required to draw true conclusion regarding the blank space of Venn diagram, we will have to accept the word, will have to use the word possibility to make that conclusion true, otherwise that conclusion will be treated as a wrong conclusion. Simple sentence है भाई साहब, एकदम अंग्रेजी में, कोई किताबी भाषा नहीं है, ये अपनी भाषा है, मतलब बिल्कुल जो मन से अंदर से निकलता है ना जो वर्ड, वही वाला लिखा हुआ है। इसलिए मैं कहता हूं कि भाई इंग्लिश एक लैंग्वेज है, हमें अंग्रेजी नहीं आती। किसी बच्चे ने कुछ और भी एक कमेंट किया था, मैं उसके बारे में नहीं बोलूंगा, जिक्र नहीं करूंगा, लेकिन बता रहा हूं मैं कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, मतलब मुझे सिर्फ लैंग्वेज आता है, बाकी ज्यादा कुछ नहीं आता। So whenever will be required to draw true conclusion regarding the blank space of any Venn diagram. What is this blank space यार? ये तीन नोट को आप ब्रह्मास्त्र समझ लो। मैं बड़ा बड़ा शब्द लिखता नहीं हूं कि ब्रह्मास्त्र है syllogism का, ऐसा लिखता नहीं हूं अपने थंबनेल पे, लेकिन ध्यान रखना ये सब अंदरूनी बातें बता रहा हूं, ये बहुत बड़ा ब्रह्मास्त्र सच में है। मैं अंदर जरूर बता रहा हूं, थंबनेल पर नहीं लिखता हूं कि यही वो तीन बातें हैं जो syllogism का नैया पार लगाएंगी। ऐसे बहुत सारे लोग लिखते हैं भाई थंबनेल पे, कोई मतलब नहीं बनता है। मैंने बहुत बड़ा काम किया तो मैंने लिख दिया अंदर में थ्री मैजिकल नोट्स आपके सेशन समरी में, वो अलग बात है, लेकिन थंबनेल पे ऐसा नहीं लिखूंगा मैं, <laughs> कई लोग लिखते हैं यही वो पांच बातें हैं जो आपको परीक्षा में जाने से पहले याद रखनी चाहिए। <laughs> समझ रहे, यही वो पांच चूरन है जो आपको प्रॉफिट लॉस में नैया पार लगा देंगी, ऐसा कुछ नहीं करने का। लेकिन मसला ये है कि ब्लैंक स्पेस जो है ना, ये तीन नोट है लिटरली ये ब्रह्मास्त्र की तरह काम करती हैं अगर आप समझ गए तो। So blank space is all about all about the discussion of the that part of Venn diagram जिसके बारे में स्टेटमेंट ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लिया है। सिंपल सा फंडा है। That means कि जिसके बारे में स्टेटमेंट ने रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लिया उसके बारे में बात करता है ये। तो जब रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेटमेंट लिया ही नहीं है और स्टेटमेंट के आधार पर हम निष्कर्ष को ड्रॉ करने का काम करते हैं तो जाहिर सी बात है उसके बारे में संभावनाओं में बात कर पाएंगे। वास्तविकता में तो भाई हमारे पास कुव्वत ही नहीं है, बिकॉज स्टेटमेंट ने खुद ही नहीं बोला तो हम कैसे मान लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर फिर से रिवाइज कराता हूं मैं आपको। मान लो आपके पास सम ए आर बी है और यहां बोला गया सम ए आर नॉट बी, तो आपकी नजर यहीं जाएगी ना भाई। या बोल देगा ऑल ए आर बी, तो हम बोलेंगे हमें क्या पता, संभावना है क्या, हाँ हो जाएगा, बिकॉज ऑल सभी ए बी है तो नहीं, लेकिन हो सकते हैं, बिकॉज कुछ पार्ट तो ए का बी में है लेकिन बचा हुआ पार्ट के बारे में अंदाजा ही नहीं है, तो नहीं है तो संभावना को आना तो क्या दिक्कत है। संभावनाएं ऐसी आती है, संभावनाएं ऐसी आती है, बात समझ में आ रही है। चलो भिगा के नहीं दे रहा हूं भाई, भिगा के बिल्कुल नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ता हूं, मतलब रिवीजन हो चुका होगा आपका, आगे बढ़ता हूं। एक बात कहता है, एक बात बताओ कि अगर आज 12 जनवरी है तो हम क्या बोल सकते हैं कि 12 जनवरी 2021 के होने की संभावना नहीं? भाई नहीं बोल सकते, बात समझ में आ रही है। सो, वही वाला भाई ये नोट आपका जो चीज है, नोट थ्री ये कहता है कि already existence of relation between two elements और already restriction between two elements. Already existence of relation, that means already existence of positive relation. यहां पे वो कहना क्या चाह रहा है असली में, already existence of positive relation between two elements, that means some A R B और ऑल ए आर बी। और दूसरा कह रहा है कि already existence of already restriction between two elements, that means कि no A R B and some part of A when restricted to B, that means some A R not B. In that case अगर ये चीजें हो रही है, पहले से ही मौजूद हैं वो रिलेशंस, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव, तो उसके बारे में संभावनाओं को मत जोड़ दीजिएगा, संभावना जोड़िएगा तो गलत हो जाएगा। मतलब कहने का ये है कि किसी बच्चे ने कल पूछा भी मुझसे कि सर एक बात बताइए, ऑल ए आर बी अगर है, मैंने इसमें काफी हाथ जोड़ के लोगों को कहा कि भैया मत कहना, ऐसे गलती मत पढ़ा देना। यहाँ पे होता क्या है कि ऑल ए आर बी के मामले में कई कई लोग पढ़ाने वाले भी गलती करते हैं, बोलते क्या है इसमें ना भाई सम ए आर बी नहीं होगा। तो मेरा उनसे सवाल है क्या some A R B is a possibility सही हो जाएगा इसमें क्या? गजब पाप है यार। मतलब सिंपल सी बात है, जब सभी के सभी ए बी के अंदर हैं तो भाई कुछ ए भी तो बी के अंदर है ना, क्या मतलब है इसमें? बिल्कुल सही बात है। तो सम ए आर बी तो सही होना चाहिए इसमें, तो some A R is a possibility, some A R, some A R B is a possibility क्या हो जाएगा यहाँ पे? रॉन्ग हो जाएगा। Some A R B is a possibility क्या हो जाएगा? रॉन्ग हो जाएगा। वही वाली बात मैं कह रहा हूं, already existence of relation, that means all A reside in B, that makes sense. We can not accept any kind of possibility with respect to this particular element of A with regard with of this particular word some. That means some A R B is a possibility we can not accept, और some B R A is a possibility also we can not accept. The reason is some part of B is already in this A. So why to attach the word possibility? Similarly, one more example we can take, no A R B. In this case, when we have already statement have given no A R B, and now if we'll try to draw the conclusion as some, some A R not B is a possibility, we will be like बैल बुद्धि, right? हम लोग क्या रहेंगे? बैल बुद्धि। अबे पापी इंसान, जब पूरा का पूरा ए बी से प्रतिबंधित है तो थोड़ा सा भी ए का प्रतिबंध बी से है ना भाई, कितना सिंपल बात तो है ये वाला, वही वाली बात है।
ठीक है ना, एकदम क्लियर रहिएगा हर बात को। मैं देखो, किसी बच्चे ने कहा कि सर इतना कॉम्प्लिकेटेड, इतना कंफ्यूजन चैप्टर, चैप्टर को आपने इतना इजीली दिमाग में बिठा दिया sir ji. Sonia thank you so much. तो मसला यह है कि हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, मैं थोप नहीं रहा हूं, मैं चाहता ही नहीं कि मैं कुछ थोपूं आपके दिमाग में कि ऐसा होता है, सुन लो, ऐसा होता है, ऐसा रट लो ना, कोई मतलब ही नहीं बनता। ठीक है, तो अगला फिर कोई आके आपको कुछ और समझा दे जाएगा, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि आप ऐसा सीख लो कि आप किसी और को समझा सको, भाई साहब ऐसा नहीं ऐसा होता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नाउ इसके बाद थोड़ा सुकून से, थोड़ा तबीयत से बात करते हैं आइदर और कॉन्सेप्ट की। आइदर और कॉन्सेप्ट को हिंदी में क्या कहते हैं? या तो ये या तो वो, समझ रहे हैं ना, या तो ये या तो वो सही है। सो, uh, शुरुआत करते हैं यहां एक डिस्कशन से। मतलब कि सबसे पहले मैं एक बात कहना चाहूंगा यहां पे कि आइदर और कॉन्सेप्ट जो है वो संभावनाओं को एक सर्टेन सर्कमस्टांसेस में सोचने का तरीका है। पहले तो ये समझ लेना आप, आइदर और है क्या, कोई अलग से थोपा हुआ नियम नहीं है। आइदर और ये चीज है कि एक सर्टेन सिचुएशन में जब आप किसी बात को सोचते हो तो उसे हम क्या कहते हैं, आइदर का, आइदर और कह देते हैं, मतलब उसको हम, उसी को हम आइदर कहते हैं। मतलब संभावनाओं को ही एक दायरे में रह के सोचने का तरीका को क्या कहते हैं, हम आइदर कहते हैं। सिंपल फंडा है। ये बात अगर पचा ले रहे हो, इट इज इट डाइजेस्टेबल, तो फिर मतलब कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो मतलब यही बात है, मतलब आइदर में यही बात हमें सीखनी है। और यहाँ पे मैं भी डिस्कस करूंगा कंडीशंस फॉर आइदर और, है ना, बहुत सारी बातें करेंगे अपन यहाँ पे आराम से, बिकॉज ये बड़ा कंफ्यूज, मैं चाहता नहीं हूं कि आज के बाद कोई बच्चा ऐसा जो इस वीडियो को देख रहा है, चाहे वो लाइव देख रहा है या फिर जो ऑफलाइन देख रहा है इसको, मतलब बाद में देख रहा है, तो किसी बच्चे को भी यहां पे इस डिस्कशन के बाद उसे कंफ्यूजन रहे, ठीक है ना। आइदर और concept, if will talk about either or in syllogism और इन इक्वलिटी, दोनों ही टॉपिक में सबसे पहले आइदर के लिए सबसे पहला डिमांड क्या होता है, जिसको याद रखने की जरूरत नहीं है, जो कि ऑलरेडी क्लियर रहेगा, ठीक है ना। आइदर में हमेशा याद रखिएगा कि भाई दोनों एलिमेंट सेम होने चाहिए, एक, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होना चाहिए in context with this particular thing. मतलब syllogism, मैं syllogism की जब आइदर की बात करूंगा तो सबसे पहले तो भाई एलिमेंट सेम होना चाहिए, और ये वाला पॉइंट कहां भी सही रहेगा भाई, तो वहां भी मतलब कि इनइक्वलिटी में भी सही रहेगा। और एक पॉइंट कहता है कि भाई दोनों ही जो हमारे पास, अ, जो कंक्लूजन रहेंगे, जो दोनों ही दिए गए निष्कर्ष रहेंगे, उनमें से एक सकारात्मक हो दूसरा नकारात्मक हो, मतलब एक पॉजिटिव हो एक नेगेटिव हो, ऐसा होना ही चाहिए। चाहे पहला ही नेगेटिव हो दूसरा पॉजिटिव हो, कोई मतलब नहीं है, मतलब दोनों में से कोई एक पॉजिटिव एक नेगेटिव होना चाहिए। उसके बाद कहता है कि यार दोनों के दोनों निष्कर्ष अलग-अलग तौर पर जब आके हम उससे वेन डायग्राम में जाके तो वो गलत होने चाहिए। तीन बातें हैं बस। इसमें एक एक्सेप्शन केस भी है और वो एक्सेप्शन ही आपको असली में बताएगा कि why what is either or case, मतलब एक्सेप्शन ही आपको असली में बता देगा कि भाई साहब रियलिटी ऑफ आइदर और। नॉर्मली नहीं समझ में आएगा आपको अच्छे से, लेकिन जब हम आइदर की चर्चा करेंगे तो ये बातें क्लियर हो जाएंगी सभी को, ठीक है ना, ठीक है ना।
क्लियर है? चलिए, सो <clears throat> यहां पे कुछ कंडीशंस लिखे हुए हैं और मुझे लगता है कि आपको साफ साफ दिख भी रहा होगा। दोनों भाषाओं का प्रयोग करते हुए लिखा हूं, बाकी भाषाओं को ऐड करने का शायद यहां पर नहीं हो पाएगा, तो मैंने इतना जरूर कर दिया है, ठीक है ना। कह रहा है कि both the elements of two given conclusions must be same. वही बात मैंने जो कहा यहां लिखा हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं यहां बोलते रहता हूं। पहला कहता है कि भाई both the both the conclude both the elements of two given conclusion must be same, पहला बात। दूसरा, one conclusion should be positive whereas another must be negative, एक सकारात्मक हो दूसरा नकारात्मक हो। तीसरा कहता है भाई साहब both the conclusion must be wrong और you can say can't say individually, that particular word individually is very much important there. तो यहां पे शब्द लिखा गया individually, that particular word word is actually most important word in this particular point, है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये वाला होगा यहाँ पे, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं इस बात कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स पे, जिससे सबसे ज्यादा झगड़ा उसी पे है, मतलब गजब लड़ाई है भाई साहब, कुछ लोग कुछ कह रहे हैं, कुछ लोग कुछ कह रहे हैं, मतलब ये वाली बात है। सो, ये तीन बातें दिमाग में रखना है ना। उसके बाद हम चलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स पे चर्चा करते हैं कि आखिर ये कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स क्यों हैं और इसको हम क्यों कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स मानते हैं। बात इस पे जरूर करेंगे, इस पे बात करने के साथ ही आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ यार ये इधर है। आइए नेक्स्ट, आपके पास यहां पे जो स्लाइड है, इस स्लाइड में आपको नजर आ रहा है कि यहां लिखा हुआ है कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स। आपको तीन कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स दिख रहे हैं, पहला, दूसरा और यहां तीसरा। उसके जस्ट नीचे लिखा हुआ एक्सेप्शन, और एक्सेप्शन में भी आपके पास सिर्फ एक ही है यहां पर, ऑल और नो। हमारी चर्चा शुरुआत कहां से होगी? जैसे मैंने एक बात कहा था, याद करो आपको इस इस वाले zero to hero two point O के अंदर मैंने एक बात डिस्कस की, आपको समझाया एक बात। क्या समझाया मैंने? कहा कि देखो यार, जब हम लोग वर्ड्स की बात करते हैं कि syllogism में चार ही वर्ड क्यों है, some, some not, all, no, यही चार शब्द क्यों है, तो मैंने समझाया था वहां पे कि वहां पे जीरो और हंड्रेड को हम लोग नो और ऑल कह देते हैं, और सम, सम नॉट क्या है भाई, तो आपके पास एक उसके बीच के जो भी डेटा होगी उसको हम सम या सम नॉट से आंकते हैं। और मैंने डिस्कशन के दौरान कई बार ये बात बोला भी था आपसे कि सम, सम नॉट जो है ना वो नदी के दो किनारे की तरह है। और एक और मैं वर्ड इस्तेमाल किया था, याद करो डिस्कशन के समय जब मैं चार शब्दों की व्याख्या कर रहा था कि why this four words are there in the syllogism, तो मैंने वहां पे कहा था कि देखो यार ऑल और नो जो है ना वो एक स्टेबल वर्ड है, लेकिन सम एक अनस्टेबल वर्ड है। और सम की स्टेबिलिटी कहां छुपी हुई है, तो सम नॉट के पास। और सम नॉट की स्टेबिलिटी कहां छुपी हुई है, तो मैं कहूंगा सम के साथ। सिंपल सी बात है। दैट मीन्स की हम अगर कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स में बात करें तो ऑफकोर्स कई जगह होता है कि सर ये बताइए कि सम, सम नॉट आइदर होता है कि नहीं होता। मैं कहता हूं भाई बिल्कुल होता है, यहां देखो आप, यहां पे लिखा हुआ है, लिखा हुआ है मतलब नहीं, आइए समझते हैं क्यों होता है। तो मान लो एक सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूं मैं और वहां पे सेकंड वाले को ही डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है ना। कह रहा है कि भाई हमारे पास सम ए आर मान लो यहाँ पे सी है और सम सी आर यहाँ पे बी है। एलिमेंट ए बी को नहीं जानता है, आप यही जानते हो ना भाई, ए बी को नहीं जानता है।
ठीक है ना। ए जो है वो बी को जानता ही नहीं है, मतलब अगर ए बी को नहीं जानता इसका मतलब क्या हो जाएगा कि आ, हम ये बोल सकते हैं फिर तो अगर ऑल मान लो यहाँ पे जानता नहीं, इसका मतलब इसके बीच में दो भी वास्तविक निष्कर्ष होंगे उसको हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते, इसका मतलब है। मतलब अगर बोला गया सम ए आर बी तो बोलेंगे गलत है, सम ए आर नॉट भी बोलेंगे गलत है, ऑल ए आर बी गलत है, नो ए आर बी गलत है, मतलब ये चीजें चल रही होंगी। लेकिन एक बात समझिएगा, यहां पे एक पॉइंट लिखा हुआ है एक्सेप्शन। सबसे पहले एक्सेप्शन को समझते हैं, या फिर एक और काम कर सकते हैं हम लोग कि आ, <clears throat> हम लोग यहाँ पे इनइक्वलिटी को भी ऐड करते हैं। मैं इस पार्टिकुलर वेन डायग्राम से रिलेट करते हुए इनइक्वलिटी को लेके आता हूं। याद कीजिए इनइक्वलिटी आपने अगर पढ़ा है तो आपको याद होगा कि वहां डिस्कस किया जाता है कि भाई A is greater than B अगर हो गया और B is less than C हो गया, अगर ऐसा कुछ हो गया, मतलब इस सिचुएशन में हम क्या कहते हैं कि एलिमेंट ए और सी में रिलेशन नहीं है। इसका मतलब यह है कि एलिमेंट ए और सी में अब जितनी भी संभावित बातें होंगी उसको रख देंगे तो हम कहेंगे कि यार या तो पहला या दूसरा सही है। मतलब यह कहने का हो जाता है कि A is greater than C होगा, या तो हम यहां पर ये कहते हैं कि A is less than और इक्वल टू सी होगा, A is greater than C या फिर A is less than और equal to C. This two situation will be clear. अगर इस दोनों सिचुएशन को यहां रख दिया जाए तो हम क्या कहते हैं, आइदर पहला या दूसरा इज सही। काहे भैया, काहे कह देते हैं ऐसा हम लोग? इसका मतलब यह है कि ए और सी में यहां रिलेशन ही बिल्ड नहीं हो रहा है। The same thing we can conclude here as well between A and B in this situation, in this particular Venn diagram we can not draw any relation. That means अब ए और बी के बीच में जो पॉसिबिलिटीज रखी जाएंगी, चाहे वो सम ए आर बी रहे या सम ए आर नॉट बी रहे, दोनों में से कुछ ना कुछ तो हमें एक्सेप्ट करना पड़ जाएगा ना। बात समझ रहे हैं, वही वाली बात है। मतलब अगर दोनों रख दिया गया एक ही साथ तो बोलेंगे भाई इनमें से एक बात तो सही मानना पड़ेगा हमें, because we are not aware of the relation of A and B, because some और सम नॉट क्या है, आपस में एक दूसरे के पूरक हैं। बात समझ में आ रही है? ये चर्चा, ये डिस्कशन, ये बहुत, मैं जानबूझ के इसको इसको लेके आया बिकॉज आपके मन में ना बड़ा कंफ्यूजन रहता है और कई लोग कंफ्यूज करते भी हैं, क्योंकि शायद मुझे नहीं पता क्यों करते हैं, लेकिन मसला यह है कि आपके पास एक बहुत ही जीता जागता उदाहरण यहां पे इनइक्वलिटी का है और सिमिलर सिचुएशन मैंने क्रिएट कर दिया है। एलिमेंट ए और सी में यहां पे कोई रिलेशन नहीं है बिकॉज दोनों का उल्टा सिंबल है, है ना। आप ओपन गेट क्लोज गेट कह सकते हो इसे आप। तो ए और सी में यहां रिलेशन नहीं है, इस बात को तो सब लोग मानते होंगे, चाहे किसी भी जगह पढ़े होंगे syllogism आप, किसी भी किसी भी प्लेटफॉर्म पे किसी भी जगह से पढ़े होंगे आप, आपको ये बात तो मालूम चल चुकी होगी कि यहाँ पे ए और सी में रिलेशन नहीं है। और अगर ए और सी में रिलेशन नहीं है, इसका मतलब इसके बीच की जो भी पॉसिबल पॉसिबल बातों को यहां रख दिया जाए तो हम बोल देंगे भाई साहब आइदर और, बोल देते हैं आइदर, या तो पहला या दूसरा सही है, क्योंकि हमने क्या बोला, या तो एक ग्रेटर होगा सी से, या तो लेस होगा, या तो इक्वल होगा। सेम वही बात यहां पर सम और सम नॉट में हो जाता है। यहां पे एलिमेंट ए और बी में रिलेशन नहीं है, हमने कहा भाई सम ए आर बी, बोले पता नहीं, हम बोलेंगे सम ए आर नॉट भी हमने पता नहीं, लेकिन दोनों में से कुछ ना कुछ तो होना चाहिए, दोनों में से कुछ ना कुछ तो, because we are not aware of the relation of A and B, we are not aware of the relation of A and B, right? We are not aware of the relation of A and B, so we can, we must accept this some or some not once. एक बार तो एक्सेप्ट करना पड़ेगा भाई, कुछ भी हो जाए।
ठीक है ना। I hope, I hope you are getting the idea. I hope एक इनइक्वलिटी वाला जो पॉइंट अभी लेके आया हूं मैं, इससे आपको बहुत बहुत साक्षात दर्शन हुआ होगा किस चीज का। तो भाई इनइक्वलिटी, ये आपके कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स को जज करने का तरीका, ये आपको एक एक छोटा सा एग्जांपल दिया इससे हम सम सम नॉट को समझ सकते हैं। I hope you are getting the idea, ठीक है ना। I hope you are getting the idea, ठीक है। चलो अगर ये बात क्लियर हो चुकी है तो एक चीज इसमें और आती है, तो ये आपके पास या उसको याद रखिएगा, सम, सम नॉट और all, some and some not and some and no, these three make complementary pairs which satisfies in the condition of either or. But if we'll talk about all and no, why this all and no? Let's talk about this thing as well. क्यों all और no जो है वो क्यों either नहीं होता है, इसके पीछे बात करते हैं। Why this all and no are not in either or case, what is the reason behind it, समझते हैं इस बात को। अब एक बात समझिएगा, अगर मान लो किसी डायग्राम, इसी डायग्राम में अगर बोल दें, यहाँ पे पहला लिखते हैं, यहाँ पे अगर मान लो पहला यहाँ लिखते हैं ऑल ए आर नॉट बी, ऐसा लिख दिया हम लोगों ने, और दूसरा कहता है यहाँ पे no A R B. In this situation when we are not aware of A and B's relation, अगर हमें मालूम ही नहीं है तो क्या ऑल और नो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं क्या नहीं? आप एक बात गौर करना, इन तीनों कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स में कम से कम एक बार आपको सम नजर आएगा, दैट मींस कि कहीं ना कहीं एक बार आपको अनस्टेबल वर्ड नजर आएगा जो संभावनाओं को दावत देगा। I hope idea is clear, I hope idea is clear to everyone, ठीक है ना। I hope you are getting the idea. That means at least one time you are getting some, मतलब सम वाला केस है, सम नॉट हो या सम हो, you will get once, at least you will get once this particular word some in this complementary pairs. But if we'll talk about the last one which is exception, which is a, which is a, which is a part of exception actually, जो कि ऑल एंड नो है, but that means in that situation both the words are somewhere you can say stable words. अगर ऑल को हम एक्सेप्ट करेंगे तो भाई साहब नो के लिए जगह नहीं बचेगा, और नो को एक्सेप्ट करेंगे तो ऑल के लिए जगह नहीं बचेगा। That's why all and no are in exception case. Fulfilling by fulfilling all the conditions, after fulfilling all the conditions of either or, this particular segment of exception case, that is all ARB and no ARB will not be in either, either or situation or condition you can say. मतलब कि अगर हम पूरे कंडीशंस को यहाँ अप्लाई मान लेते हैं कि दोनों भाई एलिमेंट भी सेम है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव भी है, दोनों गलत भी है, तो भी हमारे पास ये आइदर नहीं माने जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हिंदी में पढ़ाई, अरे हिंदी में गजब हिंदी पढ़ाएंगे भाई, क्या बात कर रहे हो।
अच्छा मुझे याद आ रहा है, एक, एक बात, एक बात और डिस्कस कर लेते, रुक जाओ रुक जाओ। मुझे याद आ रहा है किसी बच्चे ने कहा था कि सर फलाना सर ने एक बात बताया था कि ओनली अ फ्यू जो कंडीशन है ना सर, उन्होंने क्या बताया था क्यों सम सम नॉट आइदर नहीं होगा। अब एक बात बता रहा हूं मैं, बहुत ध्यान से चर्चा करो तुम लोग, सुनो बात को ध्यान से। किसी बच्चे ने ही कहा किसी क्लास में कि सर फलाना सर ने, मैं एक्स वाई जेड नाम नहीं लूंगा मैं किसी का, कि सर उन्होंने कहा है ना सर ओनली अ फ्यू का जो कंडीशन है बताओ उसमें दोनों केस सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं एक साथ। अरे पापी इंसान, दुष्ट, नालायक, सुनो यहाँ पे ध्यान से, मुद्दे पे आ ही गए तो आओ। देखो ओनली अ फ्यू क्या कहता है, ओनली अ फ्यू हिंदी में लिख दो, मतलब सॉरी मतलब कि थोड़ा सा उसको नॉर्मल लिखते हैं। ओनली अ फ्यू क्या करता है, ये कंडीशनल है भाई साहब, ये कंडीशनल है, कंडीशनल है, ये इंडिपेंडेंट वर्ड नहीं है, कंडीशनल वर्ड है ये। ओनली अ फ्यू क्या है, कंडीशनल वर्ड है, वो कंडीशन जनरेट कर रहा है। ओनली अ फ्यू से पहले अ फ्यू का मतलब समझो ना, यहाँ पे अ फ्यू का मतलब क्या है, अ फ्यू ए आर बी का मतलब क्या है। तो भाई अ फ्यू ए आर बी अगर आता है, अ फ्यू ए आर बी अगर आएगा तो क्या कहोगे आप, असली में आप इसको ड्रॉ कैसे करोगे, तो some A R B, some A R B. अब उनको बताना चाहूंगा मैं जिन्होंने एक्सप्लेनेशन ये देते हैं कि भाई ओनली अ फ्यू में देखो भाई, उन्होंने क्या एग्जांपल देते हैं कि देखो ओनली अ फ्यू में क्या होता है ना, दोनों के दोनों यहाँ पे सेटिस्फाई हो रहे हैं, some A R B and some A R not B. अरे भैया मुद्दा समझ नहीं रहे हो, ये जो चीज हमने ड्रॉ किया, ये जो चीज आई है ना आपके सामने, बच्चों के सामने जो चीज ये डायग्राम आई है, ये असली में सहूलियत के लिए आई है। सही बताऊं तो ये डायग्राम आपके सामने जो बताई जाती है आपको, चाहे वो हम बताते हैं या किसी और भी ने बताया है, ये एक्चुअली में स्टूडेंट्स के सहूलियत के लिए चीज बताई जाती है कि this is the diagram of only a few, this is the diagram of only a few A R B. क्यों? द रीजन इज, समझाता हूं मैं ध्यान से यहां पर, अ फ्यू ए आर बी का मतलब क्या होता है, सम ए आर बी। अ फ्यू मतलब क्या, some, some A R B. But when we put only here, हम यहां पे जब ओनली को पुट करते हैं, इसका मतलब क्या होता है कि now there is a pressure. What pressure? अब वहां पे कंडीशन अप्लाई हो गया, केवल ए ही बी होगा, मतलब केवल कुछ ही ए बी होगा। डायग्राम तो यही बनना चाहिए, बस मैं हमें अंदर में समझना है, दिमाग के अंदर समझना है भाई केवल कुछ ही ए बी होगा, इसका मतलब यह है कि सारे ए बी नहीं हो सकते। असली में समझाने में यह बताना चाहिए कि सारे के सारे ए बी हो ही नहीं सकते। तो इस बात को हम जाहिर कैसे करेंगे पिक्चर में भाई, तो बताया गया कि देखो बेटा ऐसा है कि कुछ ए बी हैं और ये अगर तभी, अगर सारे के सारे ए बी तभी ना नहीं भी हो पाएंगे जब कुछ ए बी को हम, कुछ ए को हम बी से मना कर देंगे, तभी तो ऐसा संभव होगा ना। That's why only a few का डायग्राम ऐसा बना, ये कहानी है। तो इसको हम यहां पे कंप्लीमेंट्री पेयर सम और सम नॉट को जस्टिफाई करने के लिए थोड़ी लेके आ जाएंगे यार, this is not feasible, right? I hope you got the idea, ठीक है ना? I hope you got the idea. So I think this is the, this is the real picture of either case. And एक और पॉइंट मैं डिस्कस कर लेता हूं यहाँ पे आपको, ये चीज आपको चार्ट दिख रही है यहाँ पे, क्या दिखाना चाह रहा है आपके सामने।
कई बार क्या होता है, कई बार ये चीज देखने को मिलती है, क्वेश्चन कर रहा हूं बस, इसके बाद क्वेश्चन पे चल रहे हैं, वेट करो, सुनते रहो बातों को ध्यान से। कई बार क्या होता है कि आपके सामने एलिमेंट्स को ना पलट देते हैं वो लोग, मतलब सम ए आर बी तो some B are not A, all A R B no B R A, या फिर कुछ भी इस तरह से, some A R B no B R A, ऐसा पलट देंगे। मतलब एलिमेंट्स वो ए और बी, जैसे मतलब सम ए आर बी, तो ये मान लो यहाँ पे हो गया सम ए आर बी, तो यहां लिख देगा नो बी आर ए, मतलब some A R B no A R B, वो तो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स है ही, लेकिन जब इसको पलटता है एलिमेंट्स को, जब ये लोग क्रॉस कर देते हैं, मतलब बी यहां पे आ गया और ए कहां चला गया यहां पर, अगर ऐसा सिचुएशन होगा तो भी आइदर होगा किस किस सिचुएशन में और किस में नहीं होगा, वो यहां पे चार्ट के द्वारा आपको समझाया जा रहा है। मतलब ये कि अगर ऑल है और सम नॉट है तो ध्यान रखिएगा पैरेलल काम करेगा। इस पैरेलल का मतलब क्या समझा देता हूं मैं आपको। पैरेलल मतलब सिंपली ऐसा लिखा हुआ, all A are B and you can say some A are not B, some A are not B, ठीक है ना, all A are B some A are not B, इसको बोलते हैं पैरेलल। यहाँ पे ए और बी, ए और बी क्या है, अपने अपने बिल्कुल अलाइंड है, बिल्कुल सेम तरीके, पहले ए है फिर बी है, पहले ए है बी है, इसको बोलते हैं पैरेलल। जब ए यहां पर है और बी यहां पर है या बी यहां पर है ए यहां पर, इसको बोलते हैं क्रॉस। तो वही बोल रहा है कि ऑल और सम नॉट में पैरेलल काम करेगा, क्रॉस काम नहीं करेगा, ध्यान रखना। आगे सम और सम नॉट में ऑल पैरेलल काम करेगा आपका, लेकिन यहां पे क्रॉस भी काम करेगा। और साथ में सम और सम आपके पास नो जब रहेगा तो वहां पैरेलल भी काम करेगा और क्रॉस भी काम करेगा। That means in all situation somewhere we can say out of three complementary pairs we can say that यहां पे सम सम नॉट में भी पैरेलल क्रॉस दोनों काम करेगा, सम और नो में भी पैरेलल क्रॉस दोनों काम करेगा, बट ऑल और सम नॉट के केस में क्रॉस काम नहीं करेगा। इस बात को याद कर लेना, ठीक है ना। ठीक है, ठीक है, okay. I hope you are getting the idea. I hope you're getting the idea how to deal with this type of questions, this type of concept of either or. And, uh, मुझे लगता है कि आप सबको क्लियर हुआ होगा, कंफ्यूजन होगा, रिप्ले करके जरूर पढ़िएगा। एक एक वजह मैं दे चुका हूं यहाँ पे, क्यों आइदर होगा, क्यों आइदर यहाँ पे नहीं होगा, कहां पे क्या होगा, हर चीज बता रखा हूं मैं। तो I think everybody must be clear after the discussion of either or. Now we should move forward towards, uh, Deepika Sharma is still confuse कि क्या ये आइदर होता है। दीपिका प्लीज, आपको रीजंस, अगर जहां पे रीजंस मिल रहे हैं, जहां ब-, दिख रहा है कि जस्टिफाई किया जा रहा है तो एक्सेप्ट कीजिए, समझ नहीं आ रहा है तो खैर मैं चाहता ही नहीं थोपना, it's your views, it's your understanding, but my, my suggestion would be कि please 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 accept that some some not is an either or case. I will recommend some of the beautiful books in the market, like not new books, वो उन उन किताबों का जिक्र मैं कर सकता हूं जिन जो कि जो किताबें पढ़ के हम लोग मतलब बड़े हुए हैं, मतलब इन द सेंस कि हम लोग आपको पढ़ा रहे हैं, मतलब उस उस युग की किताब की बात कर रहे हैं जो कि मतलब कि ऑफकोर्स जो लोग मतलब पिलर की बात कर रहे हैं उन किताबों की बात करूंगा मैं। तो you can go through those books, के कुंदन साहब की किताबें पढ़िए जाके, समझ में आ जाएगा क्या है कैसे है। और कुछ फॉरेन राइटर्स भी हैं, सिर्फ इंडिया में नहीं पढ़ रहे हैं आप ये चीज, कुछ हमारे बाहर के देश में ही पढ़ा जाता है ये चीज, तो वहां भी जाके देखिए आप, तो ऑफकोर्स आपको स्टैंडर्ड लेवल मालूम चलेगा। ये खुद का खुराफात है जो हम लोग पैदा करके और मार्केट में फैला रहे हैं, तो ये चेंज हो गया, ये ऐसा बदल गया। कुछ दिन पहले किसी किसी महानुभाव ने कहा कि देखो जानते हो वनली का कॉन्सेप्ट चेंज हो गया। अबे चेंज थोड़ी होता है, कुछ चेंज हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर चेंज हो गया, अरे क्या बात कर रहे हो। पाइथागोरस थ्योरम में ना क्या होगा ना, h equal to root under p square plus b square नहीं होगा, क्या होगा भाई, कुछ और होगा। अरे क्या बात कर रहे हो यार, मतलब एक्सेप्ट ही मतलब मतलब डाइजेस्ट ही नहीं कर सकता है आदमी यार, समझ रहे हो। तो मेरा कहना है कि जो है, जो कन्वेंशंस हैं, जो यूनिवर्सल ट्रूथ है, उसको मत छेड़ो भाई, वो है तो है। आगे बढ़ते हैं, चर्चा करते हैं। So let's talk about some questions now, है ना, let's talk about some questions. ठीक है, चलो कुछ आगे बढ़ते हैं, कुछ सवाल करते हैं। आइए, एक बेसिक सवाल आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, समय no A R B, no B R C, no C R D. इसको ड्रॉ सॉल्व कीजिए जल्दी से इस सवाल को प्लीज। बताइए इनमें से करेक्ट करेक्ट आंसर कौन कौन से हैं, जल्दी से क्विक। सर एसएससी Reasoning के लिए आपकी कोई पेड कोर्स अभी है? अभी नहीं, अभी अभी श्रेया थोड़ा सा वेट कीजिए, थोड़ा सा वेट कीजिएगा तो I think SSC के लिए कोई पेड क्लास जरूर आएगा। मतलब I am just planning कि एसएससी पे भी जल्दी से पेड क्लास लेके आऊँ जल्दी से। अभी थोड़ा सा पिछले साल तो था ही, अभी थोड़ा सा मैं बिजी हूँ इधर बैंक और अभी आईबी के एग्जाम्स में भी। आईबी वाले बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। आईबी का जो बैचेस है और सिलेबस है वो कहीं ना कहीं एसएससी से बहुत हद तक मिलता जुलता है, तो आप उस बैच को ज्वाइन करके पढ़ाई कर सकते हैं, मेरा कहना यह है, ठीक है ना। हाँ हाँ हाँ, बनना संवरना लगा रहता है, अच्छी बात है, <laughs> बनते संवरते रहा कीजिए, मैं आपको बोल रहा हूं। चलिए खैर, हाँ चलो सवाल में चले क्या? सवाल कर लिया आपने? हिंदी में पढ़ाए, अरे भैया हिंदी में पढ़ा रहे हैं, भोजपुरी में पढ़ाएं का तो हमरा कोनो दिक्कत नहीं के भोजपुरी में पढ़ावे में, हम भोजपुरी में पढ़ा देनी, ठीक बा। तो पहला स्टेटमेंट बा हियर क्या बा भैया, तो यहाँ पे है no A R B, no B R C and no C R D, ठीक है ना। तो तीनों रेस्ट्रिक्शन यहाँ पे लगे हुए हैं, राइट। हमारे पास क्या लगा हुआ है, तीनों रेस्ट्रिक्शन है। That means हमारे क्या बोलेंगे, no A R B, that means element A और बी में यहाँ प्रतिबंध लग गया भाई, आगे बढ़ो, है ना, ऐसे कर दो। नो बी आर सी, यहाँ पे बी और सी में क्या हो गया भाई, प्रतिबंध लग गया, आगे बढ़ो। फिर बोल रहा है नो सी आर डी, यहाँ पे सी और डी में प्रतिबंध लग गया, आगे बढ़ो। मतलब एक पता इस बात से ही मैंने आपको बताया, डिस्कस किया था, याद कीजिए। कुछ लोग ड्रॉ करते हैं ऐसे, नो ए आर बी। अरे पापी भैया क्या कर रहे हो ये, ए और बी, नो ए आर बी, अरे कैसे नो ए आर बी मान लें इसको हम? इसको बोलेंगे ए और बी में रिलेशन नहीं है तो क्या कर लोगे, दे आर नॉट कनेक्टेड, क्या मान लोगे आप इसको? तो मैं बोला छोटी छोटी बातें बहुत बहुत असर करती हैं आपके दिमाग पे, बहुत असर करती हैं। मैं कहता हूं कि खुल के पढ़ो और ठोक बजा के पढ़ो, मतलब इन द सेंस की एलिमेंट ए और बी में कैसे मान लेंगे इसको नो ए आर बी। अच्छा किताब में हम देख लें, बच्चों का साइकोलॉजी क्या होता है कि प्रिंटेड कागज पे अगर कुछ लिखा हुआ देख लिया, मतलब उनको लगता है ब्रह्मा जी साक्षात ऊपर से टपकाए हैं इसको। अबे इंसान लिखा है उसको भी, समझ रहे हो तो, तो ध्यान से देखा करो किसने लिखा है, <laughs> ठीक है ना। तो किताबों में लिखी गई बातें, मैंने उसके रामायण महाभारत तो बाइबल थोड़ी मान रहे हो तुम उसको, <laughs> ऐसा मत मान लो, ठीक है ना। तो <clears throat> उसको हम ऐसे अगर ड्रॉ करें तो ये ज्यादा क्लियर है, मतलब एकदम 100% स्वच्छ दिख रहा है कि एलिमेंट ए और बी में प्रतिबंध लगाया गया, रेस्ट्रिक्शन है, ठीक है ना। चलो तो डायग्राम क्लियर है आपके सामने, आगे बढ़ते हैं। सम ए आर सी, एलिमेंट ए और सी में बोल रहा है कुछ ए सी है, कोई बात ही, कोई कह ही नहीं सकता इस बात को, काटो इसको आराम से, बोले क्या बात कर रहे हो, बौरा गए हो क्या, सम ए आर सी कैसे बोल दोगे यहां पर। आगे बढ़ो, नो बी आर डी, बोला some B are not D, element B और डी में कोई रिलेशन ही नहीं है, तो हम भावुक नहीं होंगे कि यार निगेटिव रिलेशन तो है, कहां रिलेशन है, बी की लड़ाई सी से है, सी की लड़ाई डी से है, तो बी की लड़ाई डी से थोड़ी है। मेरा लड़ाई जो है ना वो मेरा एक दोस्त है दिल्ली में, मतलब मेरा कोई दिल्ली में बंदा उससे है, उस दिल्ली वाले बंदे का लड़ाई बैंगलोर वाले बंदे से, तो मेरा लड़ाई बैंगलोर वाले बंदे से हो गया, क्या बात कर रहे हो, नहीं हो सकता ना। तो some B are not D नहीं बोलेंगे अपन, काट देंगे इसको। Some C are not B बोला कुछ सी बी नहीं है, हाँ ये एक्सेप्ट कर सकते हैं, बिकॉज पूरे का पूरे सी जो है ना यहाँ पे वो प्रतिबंधित है पूरे बी से, इसका मतलब some C are not B is also true conclusion. तो यहाँ पे हमारे पास तो तीसरा सही है बिल्कुल। चौथे की बात कर लेते हैं, नो ए आर सी, बोला कोई ए सी नहीं है। अरे भैया क्या बात कर रहे हो, ये तो एक्सेप्ट तो नहीं कर सकते, लेकिन अब यहां पे आपको होना पड़ेगा थोड़ा सा अलर्ट, क्योंकि यहां पे हो रहा है element same, A C, A और सी, यहां पे है सम, यहां पे है नो, दैट मींस कि ये आपको तैयार कर रहे हैं कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स। तो now answer would be only, only third, only three and either one और four follows, this is the answer. ये हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे, <clears throat> ओनली थ्री एंड आइदर वन और फोर फॉलोज, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा इस सवाल के लिए। I hope idea is clear to everyone. अच्छा एक बात बताओ, मैं नहीं बोलूंगा तुम लाइक शेयर नहीं करोगे, मतलब मैंने बहुत न्यूनतम बोलता हूं मैं इस चीज के लिए, लेकिन कर दिया करो, मतलब ये तो परम कर्तव्य है तुम्हारा कि जो एनर्जी इतना थ्रो किया जा रहा है कि आप जगे रहें, आप काम करते रहें, है ना, हर माहौल में, हर सिचुएशन में, क्योंकि हम लोग भी दिन भर काम करते हैं, करने के बाद भी आपके सामने इस एनर्जी में रहते हैं कि आपको लगे कि कुछ कर रहे हैं, समझ रहे हैं, वो जोश, वो मोटिवेशन, वो एनर्जी, सब कुछ रहना चाहिए, तो वो आपकी तरफ से भी रहना चाहिए। हमारे लिए वही है, वो डेटा दिखता है तो अच्छा लगता है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर दूसरा आपके सामने है, जल्दी कीजिए प्लीज, क्विक।
Last second is asking sir reverse syllogism is there in the syllabus? Of course will try to discuss reverse, लेकिन फिलहाल अभी नहीं। एक बार अभी तो एक साथ बेसिक के साथ उस लेवल पे जाना थोड़ा कठिन भी होता है, और कठिन इन द सेंस कि क्राउड के लिए वो हेल्दी नहीं होता है, टू बी वेरी ट्रू। अगर हम बेसिक से कहीं पे स्टार्ट कर रहे हैं तो हम चाहेंगे कि एक लेवल तक ले जाके छोड़ दें आपको, फिर प्रैक्टिस करते रहो आप। जब ये जैसे मान लो कि हमारा ये सेशन कंप्लीट होगा तो मान लो हमने स्टार्ट किया, चलो अब मेंस वाला पार्ट थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, ऐसा कुछ, या फिर थोड़ा प्रो लेवल पे काम करते हैं, zero to hero pro level, ऐसा कुछ लेके आ जाएंगे, उसमें हम लोग फिर ऊपर के लेवल पर बात करेंगे, या फिर इसी में हम लास्ट में समराइज कर देंगे फिर बाद में, ऐसा कुछ कर सकते हैं। एक साथ बेसिक से लेके रिवर्स तक जाने के लिए आपको थोड़ा सा भीगना पड़ेगा, आपको इस चैप्टर को या फिर तमाम चैप्टर्स को एब्जॉर्ब करना पड़ेगा। सोखता ना समझ, सोखना, तो सोखना पड़ेगा आपको। जैसा स्पंज को रख दो तुम पानी में तो क्या सोख लेता है, वही वाली काम करना पड़ेगा, भीगना पड़ेगा उसमें। ठीक है, चलें आइए। यहां पे हमारे पास बोल रहा है सम ए आर बी, एलिमेंट यहां पे है ए और यहां पे है बी, बोल रहा है सम ए आर बी, फिर बोलता है नो बी आर सी, बोला कोई भी बी सी नहीं है, भाई जाए बहुत अच्छी बात है। फिर बोलता है नो सी इज डी, बोला कोई भी सी डी नहीं है, और फिर बोलता है ऑल डी आर ई, सारे के सारे डी जो है ना वो ई है। ये आपका वेन डायग्राम है, ठीक है ना, बहुत क्लियर वेन डायग्राम है। आगे बढ़ते हैं। Some D R A element D और ए में तो खैर कोई ताल्लुक ही नहीं है तो काट दीजिए इसमें, और नो डी आर ए बोला ये भी काट दीजिए, लेकिन यहां पे लगेगा कि आइदर लग जाएगा, तो यहां पे हमारे पास फर्स्ट और सेकंड में क्या है, आइदर और है, इसमें कोई शक नहीं, तुरंत फिल्टर कर लिया हमने। अब बारी है संभावनाओं के बारे में विचार करने की। यहां पे बोल रहा है कि all B are D is a possibility, बोला सारे के सारे बी जो है ना वो डी होने की संभावना है, सारे के सारे बी के डी होने की संभावना है क्या? हम बोलेंगे हाँ भाई क्यों नहीं है, बिकॉज एलिमेंट बी तो डी को जानता ही नहीं है, एलिमेंट बी की प्रतिबंध सी से है, सी का प्रतिबंध डी से है, मतलब कि बी डी को नहीं जानता, मतलब संभावनाओं में सारी बातें सही, एकदम ऐसे श्योर रहना है, रिलेशन ही नहीं है, बिकॉज हमने शुरुआत में ही कह दिया कि syllogism is all about the discussion of relation of element, that's it, nothing else. आगे बढ़ो, no A R D, element A और डी, ए भी नहीं जानता डी को बेचारे को, संभावना लगाया क्या, लगाया ना भाई, तो सही है, बात खत्म है। मतलब आइदर फर्स्ट और second and three and four follows, that's it, correct, correct answer हो गया आपका, ठीक है ना, ये बात समझ में आ गई होगी आपको। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल आपके सामने यहां पे दिख रहा है आपको, <clears throat> ठीक है ना। नेक्स्ट, जल्दी जल्दी क्विक।
<clears throat> सो मैं तब तक ड्रॉ कर रहा हूं इसे। No cup is a medal, no cup is a medal, no cup is a medal, and then after we have all medals are trophies, all medals are trophies, and then we have no trophies is shield, no trophies is shield. This is the Venn diagram. So conclusion first कह रहा है कि भाई ऑल ट्रॉफीज आर मेडल्स, बोला सारे के सारे ट्रॉफीज मेडल्स हैं क्या, मतलब क्या बात कर रहे हो ना, ऐसा तो नहीं है, पहला काट दो। दूसरा कह रहा है no shield is medal, no shield is medal, हाँ ये एक्सेप्ट कर सकते हैं, कोई भी शील्ड मेडल नहीं है, बिल्कुल सही है। तो only second follows, that means कि option number D is the correct answer. It's very simple, only second follows, only second follows, right, everyone is true, very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सवाल नंबर आपका, सॉरी इससे पहले ये सवाल, हाँ, all P are Q, some Q are not W and some W are X, दो निष्कर्ष आपके सामने है, कैन बी का इस्तेमाल किया गया है, देखते हैं कितने लोग सही हो सकते हैं। यहाँ पे कैन बी का इस्तेमाल किया गया है। <clears throat> आने वाले सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं वनली एंड वनली फ्यू का डिफरेंस, साथ ही साथ कैन और कैन नेवर का डिफरेंस, ध्यान रखिएगा। Done, I hope everyone would have completed the, completed the question. So all P R Q, that means कि यहाँ पे P और यहाँ पे हमारे पास Q आ चुका है। नेक्स्ट कह रहा है some Q are not W, some part of Q would be restricted to the whole part of W, it is very clear. And next one is saying some W R X, some W R X, ठीक है ना। So some W R X, So all P are Q and some Q are not W and some W are X. Conclusions first, conclusion first, all X can be W. क्या यहाँ पे बोला कि क्या सारे के सारे एक्स डब्ल्यू हो सकते हैं क्या? क्यों नहीं हो सकते भाई, क्या बात कर रहे हो? सारे के सारे एक्स तो डब्ल्यू हो ही सकते हैं, बिकॉज एक्स और डब्ल्यू में यहाँ पे सम का रिलेशन है, संभावना है सौ परसेंट यहाँ पे हम सही करेंगे। पहला यहाँ पे बिल्कुल ट्रू है। सेकंड कह रहा है कि all W can be Q, क्या सारे के सारे डब्ल्यू क्यू हो सकते हैं क्या? आप इसमें क्या कहेंगे, आप क्या कह रहे हैं इसमें, आप क्या कह रहे हैं इसमें? कुछ पापियों में ने यहाँ पे सिर्फ कहा है पहला, सिर्फ पहला। अरे पापी इंसान, दुष्ट, यहां देखो ध्यान से, बोल रहे all W can be, can be Q, क्या सारे के सारे डब्ल्यू क्यू हो सकते हैं क्या? काहे नहीं होंगे भाई? अगर बोलेगा all Q can be W तो बोलेंगे ना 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 हो पाएगा। मतलब तीसरा अगर यहां होता all Q can be W, it means now we cannot accept the third one. If they have mentioned all Q can be W, we cannot accept it, we can deny this conclusion, that means third will be wrong. But if they have asked you all W can be X, of course, all W can be, uh, Q, of course we can accept it. But all Q can be W, no, we cannot accept it, because some part of Q has been restricted to the whole part of W, and this was mentioned in the statement. That's why we cannot accept this all Q can be W, but all W can be Q. अरे भाई शर्मा जी वर्मा जी कॉन्सेप्ट यार, बार बार बोलता हूं, सम नॉट का सबसे बड़ा दवा है शर्मा जी वर्मा जी कॉन्सेप्ट, ध्यान से पढ़ कर रखा करो उसको, ठीक है ना।
बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पे कह दिया शर्मा जी वर्मा जी कॉन्सेप्ट। वही मैं कहता हूँ भाई क्लियरली समझा करो शर्मा जी वर्मा जी कॉन्सेप्ट को। पूरे शर्मा जी वर्मा जी क्या नहीं जा सकते, लेकिन वर्मा जी शर्मा जी क्या आ सकते हैं, ध्यान रखना। और शर्मा जी कौन है? शर्मा जी वही है जो शर्मा जी के एक बेटी की लड़ाई हो गई थी, वही वाली बात है। ये शर्मा जी कौन है भाई? क्यू, क्यू के एक बेटी, मतलब यहाँ क्यू इज इक्वल टू कौन? Q is equal to Sharma ji, Q is equal to कौन? शर्मा जी, बात खत्म है। और डब्ल्यू कौन है भाई? डब्ल्यू हो गया Verma ji. All Sharma ji and Verma ji please do not get भावुक, it is just an example. So इस एग्जाम्पल की सही मतलब पात्र एवं घटनाएं काल्पनिक हैं, इसका आपसे आपके वास्तविक जीवन से कोई संबंध नहीं है। अगर पाया गया तो महज एक संयोग होगा। मान लो कहीं पर सच में शर्मा जी वर्मा जी लड़ाई चल रही हो, चलो हम पे केस फाइल कर देगा, अरे बंदा जो है ना हमारे लड़ाई के बारे में बोल रहा है, मतलब थोड़ा सा आग लगा रहा है उसमें, ऐसा कुछ भी नहीं है, है ना। तो शर्मा जी वर्मा जी एकदम बोलते देखिए, मतलब कहानी ऐसा ही है। आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, जल्दी से कीजिए, बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। Please explain that concept. For that concept, you will have to go for the previous videos. That is, uh, I think, yesterday's video, right? हमने कल ही डिस्कस किया Sharma ji Verma ji concept, I think. तो आप उस वीडियो को चेक कर लीजिएगा एक बार, वहां पे प्रॉपर्ली डिस्कस किया गया है शर्मा जी वर्मा जी कॉन्सेप्ट, है ना। चलिए, सम मिनट्स आर आवर, बोला कुछ मिनट्स ऐसे हैं जो क्या है, आवर्स है। हमने कहा भाई मान लिया। अब बोला no hour is a second, बोला कोई आवर सेकंड नहीं, हमने कहा चलो मान लिया। अगला कह रहा है some periods are second, some period are seconds, that means की हमारा ये सेकंड है ना, हाँ ठीक है, some period are second, that means की यहाँ पे पीरियड हो गया, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। नाउ वेन डायग्राम देखो, यहाँ पे फिर वही वाला वेन डायग्राम, मैंने बोला ना बार बार हजार बार मिलता रहेगा ये वेन डायग्राम। चलते हैं आगे। निष्कर्ष पहला कह रहा है कि some periods are definitely hours. अब बोला कुछ पीरियड ऐसे हैं जो डेफिनेटली आवर्स हैं, और पता है डेफिनेटली क्या है यहाँ पे, ये भावुक करने वाला शब्द है। एटलीस्ट क्या होता है syllogism में, भावुक करने वाला शब्द है। इसके मोह से बचो वत्स, समझ रहे हो, मतलब इसके मोह माया से बचो। जैसे बोला ना डेफिनेटली, तो आपको भावुक करना चाहता है, बोलता है कि भाई तुम भावुक हो जाओ, बोलता है कुछ पीरियड तो ऐसे होंगे जो आवर्स नहीं होंगे। बच्चा भी कहता हाँ भाई बिल्कुल सही बोल रहा है ये, तो ऐसा नहीं मानना, इसको इग्नोर कर देना, बोला हटो बे तुम हटो, ये बाबाओं के चक्कर मत रहना, है ना, है ना, चाहे गरीबों वाले बाबा क्यों ना हो जाए। तो some periods are not hours, ऐसे ही पढ़ लो इसको, समझ रहे हो। Some periods are not hours, some periods are not hours accept किया हमने, because some periods are not hour, because some period are in second, that means whole second is restricted to the hours, that means कि some part of periods which is in seconds are not actually hours, so will have to accept the first conclusion to be true, that means पहला क्या है, बिल्कुल सही है। बात समझ में आ रही है, आगे बढ़ते हैं। Some minutes are not second, बोला कुछ मिनट सेकंड नहीं है, हम कहा हाँ भाई बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट के आधार पे इसको भी हम क्या कहेंगे, सही कहेंगे, कोई तकलीफ नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगले कह some seconds are not hours, बोला कुछ सेकंड्स आवर्स नहीं मिला, ये तो भैया रसगुल्ला सवाल है, तो सही करेंगे ही करेंगे, समझ रहे हैं, मतलब कुल मिला के यही है, मतलब समझ में आ रही बात, समझ में आ रही बात।
ठीक है ना? मजा आया, मजा आ ही रहा होगा। सर आइदर कॉन्सेप्ट आएगा कंक्लूजन टू और थ्री, मतलब टू और थ्री, अबे टू और थ्री आइदर क्यों जाएगा यार? किसने बोला ये बात? कौन है, कौन है ये, कौन है ये, कौन है, पता करो। <laughs> अरे नहीं भाई, आइदर के लिए पहली कंडीशन तो ये भी तो है ना कि गलत होना चाहिए, और एलिमेंट सेम कहां है? How and where you are finding out element to be second, कहां भाई कोई सॉरी सेम कहां सेम है वहां पे, कहीं कुछ भी सेम नहीं है। आगे बढ़े, हाँ चलो, नहीं अब सवाल ही खत्म हो गया। अब सवाल खत्म हो गया तो फिर निकलते हैं और क्या। <clears throat> I think आपने काफी कुछ सीखा आज के सेशन में कि आइदर कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे है, और जो भी है वैसे क्यों है, मतलब या फिर हमारे पास जो कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स हैं उस पर चर्चाएं हमने करी हैं आज के क्लास में कि कॉम्प्लीमेंट्री पेयर्स अगर हैं तो क्यों हैं, उसमें एक्सेप्शन केस क्या कहलाता है, उसके पीछे कंडीशंस क्या क्या हैं, और हम syllogism के आइदर कॉन्सेप्ट को हम इनइक्वलिटी के आइदर कॉन्सेप्ट से कैसे रिलेट कर सकते हैं, या फिर इनइक्वलिटी के आइदर कॉन्सेप्ट को हम syllogism से कैसे रिलेट कर सकते हैं, ये भी समझाया आपकी क्लास में, आज की क्लास में हमने आपको। तो आप ऑफकोर्स इनइक्वलिटी syllogism के आइदर कॉन्सेप्ट को हम आराम से सीख सकते हैं, साथ में रिलेट करके डिस्कस कर सकते हैं जो हमने किया आज की क्लास में। तो आपको आइदर कॉन्सेप्ट काफी कुछ समझ में आया होगा, I think sharp हुआ होगा, क्लियर हुआ होगा कि लिटरली कि हमें किस तरीके से फोकस करना चाहिए और किस तरह समझ में, समझ में आना चाहिए। उसके आधार पर कुछ हमने एग्जांपल्स भी डिस्कस किए, कुछ कॉन्सेप्ट भी डिस्कस किए। उससे पहले हमने शुरुआत जो क्लास करते हैं हमेशा हम वो रिवीजन के तौर पे करते हैं, मतलब कल की क्लास की शुरुआत करेंगे आइदर के रिवीजन के साथ और डिस्कस करेंगे only and only a few concept. ठीक है, तो I think आपको बहुत अच्छा लगा होगा सीखने में। बस ध्यान रखना कि इसको थोड़ा क्राउड को थोड़ा सा वन थाउजेंड प्लस करने की कोशिश करो। मैं ज्यादा जिद नहीं करता हूं, लेकिन of course you need to be you need this session should be shared much. आप इसको शेयर करते रहें और आपकी इसमें आपकी एनर्जी और आपकी सपोर्ट, सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी। थोड़ा सा और प्यार मोहब्बत बनाए रखिए। बाकी क्लास कैसा लग रहा है बोलते रहिए, बताते रहिए, उससे क्या होता है कि वो, अ, कनेक्शन बना रहता है, जुड़ा रहता है सब कुछ, है ना। चलिए <clears throat> मे बी कल क्लास ना हो पाए, एक बहुत थोड़ा सा चांस है, लेकिन चांस है, मतलब कल क्लास ना हो पाए लेकिन परसों जरूर होगी class. There is a slight chance कि कल क्लास ना हो पाए। मैं पूरी, पूरी कोशिश करूंगा कि मैं क्लास के समय मौजूद हो जाऊं। ठीक है, चलो I am just signing off, but before I sign off I will just discuss about the Adda some beautiful, uh, concept and products, that is Adda का महापैक। It constitutes everything, that means कि whatever the requirement of any one day exam aspirant, सब कुछ इसके अंदर होता है, चाहे वो बैंकिंग के सारे बैचेज हों, प्री मेंस, इंटरव्यू से लेकर सब कुछ डिस्क्रिप्टिव सारे चीजें यहाँ पे होते हैं। एसएससी के बच्चों के लिए भी सब कुछ यहाँ पे होता है, आई, आईबी के बच्चे के लिए सब कुछ यहाँ पे होता है, और रेलवे के बच्चे के लिए भी सब कुछ यहाँ पे होता है। That means all the four major examination जो अभी चल रहे हैं फिलहाल, और फिर वैसे तो हमेशा रहते हैं इस चीज़ों के बारे में यहाँ पे सब कुछ। तो अड्डा का महापैक याद रखिएगा, इसमें जब जुड़ना होगा तो अड्डा में तो सबसे एक बार में जुड़ जाइए, और अड्डा का महापैक मेरे इंडिविजुअल बैच आएंगे चैंपियन थ्री पॉइंट ओ, तो आपको यहीं पे दिख जाएगा वो चीज़।
आप चाहें तो इंडिविजुअल भी ले सकते हैं उस बैच को, लेकिन मैं चाहूंगा कि अगर इसको ले लेते हैं तो इसके अंदर हमेशा जो भी मेरे बैचेज आते रहेंगे उस एक साल के अंदर, और जो भी पिछले बैचेज रहे हैं वो भी इसमें इंक्लूड हो जाएंगे आपको। पिछले बैचेस प्लस आने वाले मेरे बैचेस सब इसमें मिलेंगे आपको, ये ध्यान रखिएगा। और इस तरह से बाकी मैथ्स की भी और जीए की भी। इसको एनरोल करने के लिए करना क्या है आपको, तो ऑफकोर्स आपको अड्डा के स्टोर पे जाना है और अड्डा का या फिर अड्डा का आपको ऐप इस्तेमाल करना है। मैं तो कहूँगा ऐप ही इस्तेमाल करना, और ऐप इस्तेमाल करके आप वहां पे इस्तेमाल कर सकते हैं किस चीज़ का, U one double eight, this is my code U one double eight. You can use this code to buy any product from Adda247 getting maximum discount, ठीक है ना। तो अभी फिलहाल 77% डिस्काउंट किस लिए भाई, तो क्या लोहरी है और उसके आधार उसके लिए आपको डिस्काउंट्स हैं फिलहाल। वैसे डिस्काउंट्स चलते रहते हैं तो आप लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखिए, फिलहाल डिस्काउंट 77% है, लेकिन डिक्रीज बहुत जल्द होने वाला है बिकॉज फेस्टिवल का टाइम लगभग समाप्त हो चुका है, अब बहुत प्लेन टाइम आएगा, होली के टाइम देखा जाएगा बाकी नेक्स्ट वाला। फिलहाल 77% डिस्काउंट का फायदा उठाइएगा। Thank you so much, bye bye, take care, study well, blessings. अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पुराने हैं तो बने रहिएगा। दोस्तों में जरूर शेयर करें please, I want to see 1000 plus every day here, please, इतना तो बनता है यार, है ना। Bye bye.